तो गैस Tata Motors commercial vehicle ने कुछ weeks पहले अपने 14 new latest trucks को upgrade करने के बाद आज launch कर दिया है अपने new pickup trucks जिसमें से हमने पहले देख लिया योद्धा 2.0 और यह हमारे पास इस वक्त Tata का Intra V50 जिसके road presence आप देख सकते हैं काफी ज्यादा amazing और इसका massive size लग रहा है especially यह वाला जो color option यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है इसकी वज़िसे इसकी road presence और भी ज्यादा enhance हो रही है अब इस वीडियो में हम पहले इसका workaround check out करेंगे और फिर आपको बताएंगे कि क्या यह अपने price को justify करता है या फिन नई और यह pickup truck अपनी segment में highest rated payload के साथ आता है जो कि यह 1500 kg तो फ्रंट में यहाँ पे आपको halogen headlamps का setup मिल जाता है ऊपर जो indicators मिलते हैं वो आपको normal bulb की form मिलते हैं नीचे के side यहाँ पर आपको housing दी गई है Fog Lamps की पर यहाँ पर आपको Fog Lamps नहीं दी गए है रिफ्लेक्टर का option यहाँ पर दे दिया गया है बंपर की बात करें तो plastic bumper आपको यहाँ पर मिल जाता है और काफी appealing इसका front profile लगता है और यहाँ पर Tata ने इसकी overall look को bold और muscular भी carry forward किया है जैसे कि हम एक pickup truck से expect करते हैं यहा attractive design इसे offer करती है V15 की आपको branding की गई है और intra pickup की आपको branding दी गई है काफी massive size का यहाँ पे आपको windshield glass मिल जाता है जो कि आपको easily इसे drive करने में help करेगा अगर आप इसे tight parking place में भी park कर रहे है engine option की बात करें गाइस तो इसमें आपको मिलता है 1.5 liter का turbo charge diesel engine जो produce करता है nearly 79 bhp of power and 220 20 Nm of torque इतना massive size है कि आपको इसमें enter करने के लिए footrest दे दिया गया है और यह मैं यहां से इसमें enter हो गया हूँ और आप देख सकते हैं easily यहाँ पे enter किया जा सकता है अब आप देख सकते हैं इसकी height और length काफी जादा लाजवाब है और definitely जब आप इसे road पे लेके निकलेंगे तो लोग इसके size के काफी जादा दीवाने हो जाएंगे इसके side profile चाप एक और चीज़ नोटिस करेंगे कि इसमें आपको massive wheel size मिलता है 15 इंजिसका यहाँ पे आपको steel rim का option दिया गया है तो 215-75R15 यहाँ पे आपको tire की dimension मिल जाती है in fact angle of approach की भी बात करें तो angle of approach भी आपको check out कर सकते हैं काफी massive यहाँ पे आपको ground clearance मिल जाता है इस pickup truck में आपको बात करें इसकी payload capacity की Tata Motors क्लेम करता है कि इसमें आपको 1500 kg की payload capacity मिलती है जो की price segment के साब से और इसके segment के साब से काफी जादा है 35% की यहाँ पे आपको gradability मिल जाती है जो कि आपको इसे inclined पे drive करने में कि इसी तरह की problem नहीं देगी और Tata claim करता है कि V50 अपने 220 Nm के best in class torque 35% की best in class gradability and high ground clearance की वज़े से urban and semi-urban areas में all terrain operations बढ़ी आराम से perform कर सकता है इसके अलावा Intra 50 आपको offer करता है longest loading area या फिर loading body जो कि यह approximately 2.96 meter की या फिर 9.8 feet की जिसकी वज़े से आप अपना जादा से जादा सामान को इसमें load कर सकते हैं जो कि help करेगा आपके revenue को increase करने में and eventually owner को होगा इससे जादा से जादा profit हम आ गएं Intra V50 के interior में यहां पर जो चीज हम सबसे पहले checkout करेंगे वो यह करेंगे कि क्या इसका comfort इतना अच्छा है भी कि आप इसे long journey पे ले जाएं या long trips पे ले जाएं और आपको धकान फील ना हो क्योंकि हम इस type की pickup truck को जब long journey पे ले जाते हैं तब ही हमारा revenue जो है वो देख सकते हैं आपको रेक्लाइन करने के बाद जो इसमें आपको comfort मिलता है वो बिल्कुली amazing है मतलब कि जो आपका cargo space है वो पीछे की साइड है और generally ऐसे type के cargo space में seats नहीं हो पाती है यहां पर आपको recline option मिल रहा है और काफी comfortable ride आपकी हो जाएगी जिसकी वज़े से जब आ अब बात कर दें इसके बाकी features की तो यहां पर अगर मैं features को एक line में summarize करूं तो बहुत ज्यादा features आपको यहां पर देखने को नहीं मिलते हैं लेकिन जितने भी मिलते हैं वो एक pickup truck के साब से और business perspective के commercial purpose के साब से काफी ज़दा perfect है USB port आपको यहां पर दे दिया गया है जो आपको help करेगा mobile को charge करने में while driving five speed का manual transmission यहां पर आपको देखने को मिलता है steering wheel की बात करें तो काफी upright position में इसका steering wheel रखा गया है जिसको आपको drive करने में कोई problem नहीं होगी यहां पे जो आपको windsheer वाला glassman आपको दिखाया था video की starting में काफी massive size का यहां आपको glass मिलता है औ और यहां पर किसी तरह कि आपके blind spot नहीं मिलता है यह आप handlebar hold करके इसके exit और entry कर सकते हैं इसमें बड़ी आराम से बात करें instrument cluster की तो कुछ इस type का digital instrument cluster मिलता है middle में आपको यहां पर speedometer दे दिया गया है और यहां पर आपको मिलता है इसका MID जिसमें आप देख सकते है fuel gauge की warning warning मिलती है odometer आपको मिल जाता है 14 km की यहां पर आपको warning दे दी गई है odometer में और यहां पर आपको बागी warnings मिल जाती है जो कि है engine की lighting या फिर 1000 switch वगएरा की lighting floor की बात करें तो floor बिल्कुली flat है जिसकी वज़े से co driver side या driver side जो भी person बैटा होगा उसे अपने feet रखने में किसी तरह की problem नहीं होने वाली है बागी doors की अगर thud की बात करें या quality की बात करें तो एक बात check out कर लेते हो तो आप यह देख सकते हैं काफी robust type की quality feel होती है especially इसके doors की मतलब कि आपको ऐसा बिल्कुल भी feel नहीं होगा कि Tata ने किसी तरह के case में low quality material का उसकी है काफी जादा amazing यहा आपको मिल जाते हैं काफी comfortable है इंफेट जो middle में आपको seat मिलते है वह भी काफी comfortable है doors की बात करें तो doors पे आपको storage place दे दिया गया है जिसमें आप अपनी bottle को store कर सकते हैं बागी power windows के switches आपको नहीं मिलते हैं तो manual आप windows को up and down कर सकते हैं अब बात करते हैं कि क्या इस vehicle को अगर मैं इसके price bracket में से इसके rival से compare करूं या फिर इसके आसपास आने वाली दूसरी pickup से compare करूं तो इसमें benefit आपको यह मिल जाता है कि आपको payload capacities में काफी जादा मिल जाती है आपको size बड़ा massive मिल जाता है जिसके वज़े से आप इसमें loading काफी सारे सामान की कर सकते हैं और स उसके वज़े से उनका revenue है वो भी जादर जादर generate हो पाए तो definitely यह product आपके लिए काफी अच्छा option रहेगा quality पे यहाँ पे किसी तरह की compromise नहीं किया है Tata ने तो वो भी अच्छा factor यहाँ पर आपको मिल जाता है बागि safety में यहाँ पे किसी तरह का compromise आपको नहीं मिलेगा अ अब आप हमें नीचे दे comments में बताइए कि आपको कैसा लगा Tata का यह Intra V50 और अगर आपको किसी तरह का doubt है तो आप make sure हमसे नीचे दे comments में पूस सकते हैं वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को like करना न भूले, channel को subscribe करना न भूले, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो मे thanks for watching